नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Contribute का हिंदी में क्या अर्थ होता है। सबसे पहले हम इसकी स्पेलिंग को जान लेते हैं। इसकी स्पेलिंग होती है C O N T R I B U T E, C O N T R I B U T E, contribute, contribute. आइए दोस्तों, अब हम इसका हिंदी में अर्थ भी जान लेते हैं। इसका हिंदी में अर्थ होता है योगदान देना, सहयोग करना, सहायता करना, चंदा देना, भाग लेना, प्रकाशन हेतु देना, लेख आदि देना। आइए दोस्तों, अब हम इसके कुछ Synonyms भी जान लेते हैं। इसके Synonyms होते हैं donate, give, give away, kick in, pitch in, bestow, present, devote या ग्रांट। आइए दोस्तों, अब हम इसे कुछ Sentences की सहायता से भी समझ लेते हैं। He did not contribute to the project. उन्होंने परियोजना में योगदान नहीं दिया। He did not contribute to the project. उन्होंने परियोजना में योगदान नहीं दिया। In order for the team to win, everyone has to contribute. Team की जीत के लिए सभी को अपना योगदान देना होगा। In order for the team to win, everyone has to contribute. Team की जीत के लिए सभी को अपना योगदान देना होगा।
अपनी English को और बेहतर बनाने के लिए ऐसी अनेक वीडियो हमारे चैनल पर उपलब्ध हैं और आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल Jangra Knowledge को सब्सक्राइब करके घंटी के आइकन को ज़रूर दबाएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। धन्यवाद दोस्तों।